जय हिंद मित्रों, आज हम सामान्य विज्ञान में गति एवं बल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों एवं तथ्यों को लेकर उपस्थित हैं। तो आइए देखते हैं। मित्रों, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक और शेयर कर लीजिए, जिससे मेरी हर नई वीडियो की सूचना आपको मिल जाए। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। घर्षण बल को कम किया जाता है संपर्क तल के बीच स्नेहक तेल या ग्रीस लगाकर। घूमते हुए लट्टू में किस प्रकार की गति होती है? ये घूर्णन गति होती है। समय के साथ किसी वस्तु अथवा उसके किसी भाग की स्थिति में परिवर्तन को कहते हैं गति कहते हैं। जब कोई वस्तु अपने माध्य स्थिति के दोनों ओर गति करती है, उस गति को कहते हैं दोलन गति, उस गति को कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, बल का मात्रक है न्यूटन। गति के कितने प्रकार हैं? ये चार प्रकार हैं। नंबर एक रेखीय गति, नंबर दो घूर्णन गति, नंबर तीन वृत्तीय गति और नंबर चार दोलन गति। जब कोई वस्तु अपने वृत्ताकार मार्ग पर गति करती है, उस गति को कहते हैं वृत्तीय गति। किसी बल द्वारा एकांक समय में चली गई दूरी को कहते हैं चाल। जब कोई वस्तु अपनी माध्य स्थिति के दोनों ओर गति करती है तो इस गति को क्या कहते हैं? उस गति को दोलन गति कहते हैं। किसी गतिमान वस्तु की दिशा में परिवर्तन कैसे किया जा सकता है? ये बल लगाकर किया जा सकता है। बल के कितने प्रकार होते हैं? ये पांच प्रकार हैं। नंबर एक पेशी बल, नंबर दो गुरुत्वीय बल, नंबर तीन चुंबकीय बल, नंबर चार घर्षण बल, नंबर पाँच विद्युतीय बल। जल पंप में कितने वाल्व होते हैं? दो होते हैं। वेग का मात्रक होता है मीटर प्रति सेकंड। नेक्स्ट देखते हैं, किसी वस्तु के वेग परिवर्तन की दर कहलाती है त्वरण। वृत्ताकार पथ में केंद्र की ओर लगने वाला बल कहलाता है अपकेंद्री बल। वृत्ताकार पथ में अपकेंद्री बल के विपरीत केंद्र से बाहर की ओर लगने वाला बल कहलाता है अपकेंद्री बल। कोई साइकिल किसी सीधी सड़क पर नियत चाल से चल रही है, साइकिल के पहिए दर्शाते हैं वृत्तीय और स्थानांतरित गति को दर्शाते हैं। नेक्स्ट, एक पिंड वृत्ताकार पथ पर गति कर रहा है जिसके द्वारा तय की गई दूरी समय के अनुक्रमा अनुक्रमानुपाती है, पिंड गति कर रहा है नियत चाल से। प्रत्येक क्रिया के दौरान सदैव विपरीत एवं एक समान प्रतिक्रिया होती है, इस कथन को कहते हैं न्यूटन का तृतीय नियम। क्षैतिज से कितने कोण पर एक क्रिकेट गेंद को मारा जाए कि वह मैदान पर अधिकतम दूरी तय करे? ये 45 अंश पे जो मारा जाए तब अधिकतम दूरी तय करेगा।
एक समान वृत्ति गति में अचर होगा चाल। यदि द्रव्यमान का एक प्रोटॉन प्रकाश के वेग के साथ गति कर रहा है तो इसका द्रव्यमान होगा अपरिवर्तित। टेप रिकॉर्डर में टेप की चाल होती है चार दशमलव छः सात सेंटीमीटर प्रति सेकंड। सूर्य की किरणों को पृथ्वी तक पहुँचने में लगभग कितना समय लगता है? लगभग 500 सेकंड लगता है। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुँचने में कितना समय लगता है? आठ मिनट बीस सेकंड लगता है। नेक्स्ट देखते हैं। जल स्थानांतरण के सिद्धांत की खोज का प्रतिपादन किया आर्किमिडीज ने। टूटकर गिरते हुए पिंडों के सिद्धांत की खोज की गैलीलियो ने। टर्मिनल डॉपलर रेडार टीडीआर किस लिए प्रयुक्त किया जाता है? खराब मौसम में हवाई जहाज़ों को उतारने में। यदि कोई वस्तु एक वृत्तीय गति में एक समान वेग से चल रही है तो इसका वेग एक समान होता है। जड़त्व या जड़ता क्या है? वर्तमान स्थिति में होने वाले परिवर्तन का प्रतिरोध करने की प्रवृत्ति। नेक्स्ट देखते हैं। यदि पृथ्वी के घूर्णन की गति बढ़ बढ़ जाती है तो शरीर का वज़न घट जाएगा। प्रत्येक क्रिया की उसके तुल्य और एक विपरीत प्रतिक्रिया होती है। यह न्यूटन का नियम है, ये इसे तृतीय नियम कहते हैं न्यूटन के। नेक्स्ट है, न्यूटन का पहला नियम जाना जाता है जड़त्व का नियम। यदि किसी तल के 10 वर्ग सेंटीमीटर क्षेत्रफल पर 100 न्यूटन का लंबवत बल लगा है तो तल पर दाब होगा एक गुणे दस के पावर पाँच न्यूटन प्रति मीटर वर्ग। यदि किसी प्रकार सूर्य तथा पृथ्वी के बीच की दूरी दोगुनी हो जाए तो उनके बीच लगने वाले गुरुत्वाकर्षण बल का मान हो जाएगा, ये चौथाई हो जाएगा गुरुत्वाकर्षण का मान। पृथ्वी के केंद्र पर किसी पिंड का भार है शून्य। नेक्स्ट देखते हैं। हम वायुमंडल के भार से पिचकते नहीं हैं क्योंकि हमारे शरीर के भीतर वायुमंडलीय दाब, हमारे शरीर के भीतर, हमारे शरीर के भीतर का दाब वायुमंडलीय दाब की अपेक्षा अधिक है और यह बाहर के दाब को निरस्त कर देता है। चंद्रमा पर वायुमंडल अनुपस्थित है क्योंकि इसका गुरुत्वाकर गुरुत्वीय त्वरण कम है। नेक्स्ट, यदि दो पिंडों का द्रव्यमान आधा कर दिया जाए तो उनके बीच लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल हो जाएगा, चौथाई हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं। एक व्यक्ति का द्रव्यमान पृथ्वी पर बहत्तर किलोग्राम है, चंद्रमा की सतह पर जी का मान एक बटा छः है, चंद्रमा पर व्यक्ति का द्रव्यमान होगा बहत्तर किलोग्राम। यदि हम दरवाजे के कब्जे पर तेल लगाते हैं तो घर्षण घट जाएगा।
सत्ताईस किलोग्राम भार तुल्य होता है दो सौ चौंसठ दशमलव छः न्यूटन के। नेक्स्ट, लिफ्ट में एक लड़के का आभासी भार उसके वास्तविक भार से अधिक होता है। जब लिफ्ट जा रही है एक नियत त्वरण ऊपर की ओर, एक नियत त्वरण से ऊपर की ओर जाती है तो होता है। स्टीयरिंग में फ्री प्ले किस कारण आती है? स्टीयरिंग के ढीले होने के कारण। नेक्स्ट देखते हैं। ऊ का मान न्यूनतम होता है विषुवत रेखा पर। नींबू निचोड़ने की मशीन है द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक। लोहे की एक छोटी गोली पानी में डूब जाती है जबकि जहाज जलयान पानी पर तैरता है। यह सिद्धांत किस वैज्ञानिक के सिद्धांत पर आधारित है? ये आर्किमिडीज के सिद्धांत पर आधारित है। किसी वस्तु का भार उस ब, उस समय न्यूनतम होता है जब उसे रखा जाए पृथ्वी के केंद्र पर। नेक्स्ट देखते हैं। संवेग के परिवर्तन की दर होती है बल। ब्रेक लगाने पर वाहन को रोकने वाले बल को कहते हैं घर्षण बल। गुरुत्वाकर्षण बल का, गुरुत्वाकर्षण का नियम लागू होता है किन्हीं भी दो वस्तुओं की जोड़ी पर। किसी वस्तु का अधिकतम भार किस स्थिति में होगा? पृथ्वी के ध्रुवों पर होगा अधिकतम भार। गुरुत्वाकर्षण के संदर्भ में जी को कहा जाता है गुरुत्वीय स्थिरांक कहा जाता है। एक भारहीन रबर के गुब्बारे में 200 ग्राम जल भरा जाता है, जल में इसका भार होगा शून्य। जब किसी वस्तु को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाया जाता है तो उसका भार घट जाता है। नेक्स्ट देखते हैं। हवाई जहाज से यात्रा करते समय पेन से स्याही निकलने लगती है वायु दाब में कमी के कारण। लास्ट क्वेश्चन मित्रों, किसी वस्तु का भार ध्रुवों पर अधिकतम होता है। धन्यवाद मित्रों।